नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको पांच ऐसे चमत्कारी हरे पत्तों के बारे में बताऊंगा जो बीमारी से मरते इंसान की भी जान बचाने की ताकत रखते हैं। दोस्तों आप इन पत्तों का प्रयोग करके अपने पूरे शरीर को बिल्कुल निरोगी बना सकते हैं। और आपने करना क्या है, हर रोज सुबह खाली पेट इन पांच प्रकार के हरे पत्तों का सेवन करना है और फिर देखिए दोस्तों, आपके शरीर में कभी कोई भी बीमारी नहीं होगी। आपका पूरा शरीर एडी से लेकर चोटी तक का पूरा शरीर बिल्कुल निरोगी बन जाएगा। दोस्तों हार्ट अटैक आपको नहीं आएगा, हार्ट ब्लॉकेज खुल जाएगी, आपका कभी कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ेगा, बैड कोलेस्ट्रॉल की समस्या आपकी दूर हो जाएगी। दोस्तों आपके शरीर में खून की कमी हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी और ना सिर्फ आपके शरीर की खून की कमी का इलाज होगा बल्कि आपके शरीर का खून साफ होगा, जिससे कि आपके चेहरे पर नया ग्लो आएगा। आपके शरीर का खून पतला होगा, जिससे कि आपको नसों की ब्लॉकेज की समस्या नहीं होगी। आपको चिकनगुनिया, डेंगू जैसा जानलेवा बुखार कभी नहीं होगा। High BP, शुगर, नसों के दर्द से आपको पहले ही दिन में आराम दिखाई देगा। इन पांच पत्तों को लेने से जोड़ों का दर्द हो, कमर का दर्द हो, घुटनों का दर्द हो या घुटनों में ग्रीस की समस्या हो या वात की कोई भी बीमारी हो, दोस्तों ये सब भी जड़ से खत्म हो जाएंगे। और इन सिर्फ पांच पत्तों के हर रोज सुबह खाली पेट सेवन से। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि ये पांच पत्ते हैं क्या और उसके आखिर में आपको बताएंगे कि आपने इनका सेवन कैसे करना है। दोस्तों इन पांच पत्तों में जो सबसे पहले पत्ता है जिसकी हम आज की वीडियो में बात कर रहे हैं वह है दोस्तों हरा धनिया। दोस्तों हरा धनिया एक चमत्कारी औषधीय पौधा है। इसका उपयोग करके आप अपने शरीर की बहुत सारी बीमारियों का इलाज कर सकते हैं, क्योंकि इसमें anti microbial, antioxidant, anti inflammatory, रक्त में लिपिड को कम करने, रक्तचाप को कंट्रोल करने, तंत्रिका को सुरक्षा देने वाले और मूत्रवर्धक गुण होते हैं। दोस्तों यह चाहे आपको डायबिटीज की बीमारी हो या आपको स्ट्रेस रहता हो, इन सब बीमारियों में चाहे आपको अपने शरीर की इम्यूनो पावर को बढ़ाना हो, दिल को मजबूत करना हो, पाचन को सही करना हो, पेट के रोगों से छुटकारा पाना हो, दोस्तों संक्रमण से आपको बचे रहना हो, सर्दी जुकाम जैसी बीमारियों का इलाज करना हो, तो हरा धनिया आपके लिए एक चमत्कारी दवा की तरह काम करता है। और दोस्तों, इसमें जो अगली सामग्री है वह है दोस्तों नीम के पत्ते। दोस्तों, आयुर्वेद में नीम को कई बीमारियों के लिए एक रामबाण इलाज माना जाता है। नीम की पत्तियों से लेकर इसकी छाल और नींबोलियां भी कई तरह की बीमारियों को दूर करती हैं। यदि आप सुबह खाली पेट नीम की पत्तियों का सेवन करते हैं तो इससे आपके शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है। साथ ही आपको कई तरह की बीमारियों से निजात मिल जाती है। चाहे आपको डायबिटीज की समस्या हो, वजन को कम करना हो या खून की खराबी हो, त्वचा का कोई भी संक्रमण जैसा रोग हो, आंतों के रोग हों, फोड़े या फुंसी होते हों, बालों में रूसी या फंगस की समस्या हो या आपको नसों की सफाई करनी हो, एलर्जी से बचना हो, बुखार का इलाज करना हो, खून की सफाई करना हो, सांसों की बदबू से छुटकारा पाना हो या बैक्टीरिया से लड़ना हो, दोस्तों इन सब बीमारियों का इलाज करने के लिए आपको नीम की पत्तियों का सेवन करना चाहिए। और इन सब बीमारियों के लिए नीम की पत्तियां बेहद अधिक चमत्कारी हैं, आपके शरीर को निरोगी बना देती हैं। दोस्तों अगली जो इसमें पत्तियां हैं वह है दोस्तों तुलसी की पत्तियां। और दोस्तों तुलसी तो आपको अपने घर में ही मिल जाती हैं। तुलसी वैसे भी Immunity बूस्टर की तरह काम करती हैं क्योंकि इसमें विटामिन सी और जिंक बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा तुलसी में एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटी फंगल गुण भी होते हैं। वैसे दोस्तों आपके घर के बड़े बुजुर्गों से आपने ये बात जरूर सुनी होगी कि जिस घर में तुलसी का पौधा होता है उस घर की तरफ बीमारियां कभी अपना मुंह भी नहीं करती। वो इसीलिए है क्योंकि इस तुलसी के पौधे में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, एंटी फंगल गुण, गुण पाए जाते हैं, एंटीवायरल गुण पाए जाते हैं। और यदि आप तुलसी की पत्तियों का सेवन हर रोज करेंगे तब आप अपने शरीर को निरोगी बना सकते हैं। दोस्तों चाहे आपको आंखों की एक बीमारी है कंजक्टिवाइटिस, इससे पीड़ित हों तो आपको तुलसी की पत्तियों का सेवन करना चाहिए। वैसे भी तुलसी की पत्तियों में कार्डियो प्रोटेक्टिव गुण भी होते हैं, ये आपके दिल को बीमारियों से बचा कर रखते हैं। दोस्तों इसमें एंटी डायबिटिक गुण भी होते हैं जो आपके डायबिटीज को कंट्रोल करने में आपकी मदद करते हैं। और दोस्तों अगली जो इस नुस्खे में पत्तियां हैं वह है दोस्तों गिलोय की पत्तियां। दोस्तों वैसे तो आप गिलोय की पत्तियां, तना, जड़ किसी भी चीज़ का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको इसके पत्तियों से होने वाले चमत्कारी फायदों के बारे में बताएंगे। दोस्तों गिलोय का प्रयोग, गिलोय की पत्तियों का प्रयोग आप अपने शरीर की किसी भी बीमारी से छुटकारा पाने के लिए कर सकते हैं। चाहे आपको खून की कमी को दूर करना हो, आंखों की रोशनी को बढ़ाना हो, प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाना हो, या किसी भी लीवर की बीमारी हो, क्रोनिक फीवर की बीमारी हो, या अपने शरीर की कोई भी बीमारी हो, अपने शरीर का रंग निखारना हो, यानी अपने पूरे शरीर की शुद्धि करनी हो, इन सब में गिलोय की पत्तियां एक चमत्कारी पत्तियों की तरह काम करती हैं, क्योंकि गिलोय की पत्तियों में वो सभी गुण मौजूद होते हैं जो आपके शरीर को निरोगी बनाने के लिए जरूरी हैं। तभी तो गिलोय को अमृत के समान माना जाता है हमारे शरीर के लिए, जिससे प्रयोग करके हमारा पूरा शरीर सिर से लेकर पैर तक का पूरा शरीर निरोगी बन सकता है। अगली जो पत्तियां हम प्रयोग कर रहे हैं वह पत्तियां हैं दोस्तों गुड़मार की पत्तियां। अग्नाशय में इंसुलिन का उत्पादन बढ़ाने वाली गुड़मार की पत्तियां हमारे शरीर के लिए बेहद उपयोगी हैं। इसके सेवन से ग्लूकोज के ऊर्जा में तब्दील होने की गति बढ़ती है। मीठे की तलब शांत करने में भी इसे बेहद असरदार माना जाता है, तभी तो इसका नाम गुड़मार है। ये गुड़ को यानी मीठे को शांत करता है, मीठे की जो तलब है उसको शांत करता है। और दोस्तों डायबिटीज के मरीजों के लिए तो गुड़मार की पत्तियां किसी वरदान से कम नहीं हैं। यदि कोई डायबिटीज का मरीज गुड़मार की पत्तियों का सेवन करता है तो उसे अपने शुगर लेवल में तुरंत असर दिखाई देता है। दोस्तों वैसे भी एक निरोगी व्यक्ति भी यदि गुड़मार की पत्तियों का सेवन करेगा तो उसे भी इससे बहुत सारे फायदे हैं। बहुत सारी बीमारियों का इलाज करने में ये गुड़मार की पत्तियां बेहद अधिक चमत्कारी हैं। तो चलिए अब आपको बताते हैं इन पांच हरे पत्तों का प्रयोग आपने कैसे करना है। दोस्तों आपने क्या करना है, एक पत्ता नीम का, एक पत्ता गुड़मार का, एक पत्ता गिलोय का, एक पत्ता तुलसी का और एक से दो पत्ता ही हरे धनिए का लेकर आपने सुबह खाली पेट इसको चबा चबा कर खाना है और ऊपर से हल्का गुनगुना पानी पीना है। और फिर देखिए दोस्तों आपका पूरा शरीर निरोगी बन जाएगा। इन पत्तों को लेने की सबसे बेस्ट विधि यही है कि आप इन पांचों पत्तों का एक साथ प्रयोग करें। लेकिन यदि आप इस तरह से प्रयोग नहीं करना चाहते तो इनका दूसरा प्रयोग क्या है, आप एक दिन नीम के पत्ते लीजिए, एक दिन तुलसी के पत्ते लीजिए, एक दिन गुड़मार के पत्ते लीजिए, एक दिन गिलोय के, एक दिन धनिया के। इनको अलग अलग दिन लीजिए। पर फिर आपने इनके, यदि आप अलग अलग दिन में लेंगे तो आपने एक पौधे के पांच पत्ते लेने हैं। गुड़मार के पांच, गिलोय के पांच, तुलसी के पांच, नीम के पांच, धनिया के पांच। फिर आपने इनको खाने के बाद ऊपर से गुनगुना पानी पीना है लगातार पाँच दिन, दो दिन का आराम, फिर पाँच दिन सेम। पर यदि आप हर रोज इनका एक एक पत्ता लेकर उसको चबाकर खाएंगे, ऊपर से गुनगुना पानी पिएंगे तो दोस्तों आपके शरीर को तुरंत इसका असर दिखाई देगा। आपका पूरा शरीर निरोगी बनना शुरू हो जाएगा।
आपके शरीर की इम्यून पावर बढ़ जाएगी। तो देखा दोस्तों, आपके शरीर के लिए पांच हरे पत्ते कितने चमत्कारी हैं आपके पूरे शरीर को निरोगी बनाने के लिए। तो देर किस बात की है, आप भी आज से ही इन पांच पत्तों का सेवन शुरू कर दीजिए और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दीजिए। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी Subscribe कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।